कि अब गुद्वाइब बच्चों हेलो कैसे हो आप लोग सब ठीक ठाक तो आज हम पहला लेक्चर स्टार्ट कर रहे हैं आज हमारा पहला लेक्चर होगा जैसे उपर लिखा भी है आपका बेसिक मैथ तो थोड़ा सा बेसिक मैथ मतलब पहला लेक्चर है और इसको स्टार्ट करने वाले हैं तो थोड़ा सा हम आपको आयाटी के बारे में हलका से बता दें कि आयाटी में मैथ में आपको टोटल पढ़ना तो वही है जो उसके सिलेवर्स में दे रख लाइक आपको एक बार नाम कि पढ़नी है यह सब चीजे आपको पूरे मतलब दो साल च्कार विद्वेंगे अगर भाए कि दौटल में घो जो जो चीजी आयेंगी उसको अम पढ़ते हैं इसको क्यों में इसको कलास 10 फैंटि हम थोड़ा बहुत पढ़े होते हैं इस में me पढ़े होते हैं, उनने को एक बार जितनी क्लास 10 की चीज़े पढ़े होते हैं, moreover उसको एक जगा हम एक जगा इकठा कर देंगे ताकि आपको चीज़े एक बार आपके रिवाईज हो जाएगी, और रिवाईज होने के बाद से जब एक बार हम बता देंगे, तो फिर आपको वही चीज़े जो class 10 में पढ़े हैं जब उसका हम यहाँ पे यूज करेंगे class 12 के अपने 11 के या target के दोरान तो आपको वो सब चीज़े course के दोरान सब चीज़े line by line समझ में लगे कि हाँ यह चीज़े वहाँ पढ़े थे उसका कैसे यूज कर रहे हैं तो इसलिए पहले दीन में आपको basic मैं बस basic चीज़े के बारे में बताऊँगा जो कुछ दिने तक चलेगा जैसे basic में आपको पहले थोड़ा सा number system के बारे में जानेंगे फिर थोड़ा उपन होंगे इनकी value क्या होगी इन सब चीज़ों के बारे में पहले पहले जो basic होता है पहला chapter उसमें हम पढ़ेंगे और इसकी seat भी आपको मिलती है प्रकाइदे तो अब आप स्टार्ट करते हैं जैसे कि मालो कि आप कुछ notation से मैं स्टार्ट कर रहा हूँ पहला बिल्कुल basic notation जो एक लास 11 में यूज के लिए आएगा जैसे पहला मैं notation के बात करो तो एक notation होता है sigma notation ना होता है sigma notation या इसको बोलते हैं continued sum continued sum जिसको कर जिसका कि अगर मैं इसको एह नमबर दे दे हो तो इसको मैं बोलूँगा पहला point इसका कि इसको denote किया जाता है denoted by पढ़ा होगा कभी ना कभी denoted by sigma से denote के जाता है पढ़ा जाता है sigma sigma तो इसका मतलब क्या होता है इसका मतलब होता है कि लाइक अगर मैं कहूं तो इसमें देखो ऐसे रहता है ने ऐसे सिगमा देखो बहुत कंफ्यूजाने बहुत सारे बच्चे इस चीज से कंफ्यूज रहते हैं कि सर्षिगमा में अगर लिखा है यहाँ पर एक के तो यहाँ पर लिखा होता है के कोल टो बन से लेकर इन तक तक इसका मतलब समाझे ना कि इस सिगमा के सब्सक्राइब और 1 तो और सिग्मा का अगला नमबर लिखने से पहले अक यूज करेंगे जैसे पहले k equal to 1 डालेंगे तो यह हो जाएगा a1 फिर अगला k equal to 2 डालने से पहले हम plus लगा देंगे तो plus हो जाएगा तब लिखेंगे a2 फिर हम आगे इसका अगला number डालने से पहले एक plus लगा देंगे तो लिखेंगे a3 मतलब की यह sigma का मतलब होता है actual में sigma का मतलब होता है plus तो plus आपको लगाते जाएगे और यह आपको होता जाएगा और last नमबर हो जाएगा an जैसे कि मैं आप उसे एक चीज मैंने मालूम मैंने पूछ लिया कि sigma k equal to 1 से लेके 5 तक a k की value क्या होगी तो आप बोलोगे sir a1, a2, a3, a4, a5 पस क्योंकि आखरी नमबर 5 है और चुकि sigma लगा है तो हर एक दो term के बीच में मैं बोलो word पे ध्यान देना term के बीच में दो term के बीच में plus लगना है अब जला देखो मालो किसी ने कहा कि आप बता दो बिटा कि k equal to 1 से लेके 5 तक अगर मालो की एक लिखा है तो इसका का मतला होता है कि मैं k equal to 1 डालूगा तो value 1 होगी अगले value लिखोगा तो उस समय भी आपकी यहां पे तो 1 फिक्स हो गया है लेकिन यह 5 बार प्लस लगना है तो यह 1 फिर अगला 1 फिर अगला 1 फिर अगला 1 मतलब इसको इसकी जो numeration है वो 5 बार है मतलब यह 5 बार चलेगा इसका मतलब वोता है 1 से 5 तक मतलब 5 बार यह चलेगा दोड़ेगा तो यह 1, 2, 3, 4, 5 और इसका सम हो गया है आपको 5 अगर मालोग किसी ने दे दिया आपको k equal to 1 से लेके 6 तक 3 की वेलू तो इसका मतलब वोता है 3 आपका 5 बार चलेगा 3 प्लस 3 प्लस 3 प्लस 3 एक, 2, 3, 4, 5, प्लस 3 यानि यह आपका हो जाएगा 3 इंटू 6 यानि आपका 18 सब जोड़ेंगे तो यह हो जाएगा 18 तो यह आपका सिग्मा का मतलब यह होता है अब अगर मैं मैं अगर ऐसे एक और बस आखरी बार बार मैं बोल देंगे एक बार की मालोग लिखा है सिग्मा के equal to 1 से लेके n तक आपका 1 लिखा है इसका मतलब वता है एक को आपका n बार एसे ही चलेगा 123 1111 11 11 11 11 111 यह सब आपका n टाइमस लिखा गया है आरे मैं टाइमस लिखा गया है तो यह बन जाएगा आपका सब को जोड़ेंगे तो पांच बार जोड़ेंगे तो 5 होगा, 6 बर जोड़ेंगे, तो 6 होगा, 7 बर जोड़ेंगे, तो 7 होगा, N टाइम्स जोड़ेंगे, तो यह आपका N हो जाएगा अच्छा, चौते नंबर के बाद पर आते हैं चौते नंबर पर इसकी प्रोपर्टी क्या होती है like इसमें क्या क्यों हम इसको पढ़ रहा है क्योंकि जब आगे हम sequence series पढ़ेंगे या इस तरह के chapters पढ़ेंगे तो आपे कुछ इसका notation का मेजरोत पढ़ेगी और अभी कुछ देर बाद ही पढ़ेंगे like कि अभी basic के बाद quality के बाद sequence series पढ़ेंगे तो उसके बाद से हम इसका जो notation है वो use करेंगे तो कई बार हमसे confusion या बच्चे confused हो जाते हैं या गलती कर देते हैं उसमें कि यहाँ पे इसको ऐसे break नहीं कर सकते क्या तो वो चीज बस जाल ले कि आपका जो इसकी property होती है कि पहली property कि मैं property में बात करूँ तो property आपकी मैं पहली यहाँ से लिखता हूँ कि पहली property जो हो जाती है इसकी वो हो जाती है कि sigma can be distributed distributed over edition edition के ओपर sigma को distribute किया जा सकता है मतलब क्या कहना चाहता हूँ मैं कि sigma k equal to 1 से लेके n तक अगर मालो यह a k plus b k लिखा है या a k plus b k लिखा है तो यहाँ पे आप लिख सकते है sigma k equal to 1 से लेके n तक a k plus sigma 1 से लेके k equal to 1 से लेके n तक b k याँ आप यहाँ पे sigma को plus के उपर distribute कर सकते है मतलब अलग अलग कर सकते है इसकी facility अपने पास होती है तो अगर एक बात और आप class आप 11 त में आ गए हो या मेभी target में आ गए है तो एक बात और ध्यान देना आपकी आपको यहाँ पे minus जो addition होता है वो जो आप minus लिखते हो ना minus यानि subtraction भी एक तरह का addition होता है बस एक negative number का addition होता है तो हम यह सेम चीज अपलाई होता है minus पे यहाँ पे मैंने minus भी लगा दिया कि मतलब plus minus के साथ same बात होती है अच्छा दूसरा इसकी दूसरी property दूसरी property यह है कि sigma जहान देने वाले बात है कि cannot be distributed डिस्ट्रिब्यूटेड ओवर multiplication यार division ओवर multiplication और division तो भच्छो ध्यान दो कि क्या इसके कहने का मतलब हुआ कि देखो इसका मतलब यह वह वहा कि आपका ऐसे हाया प्रूब भी मैं कर सकता हूँ हर जी दोको आप प्रूब भी कर सकते हैं प्रूब यशे k equal to 1 से लेके N तक आपका AK into BK है आप ऐसी गल्ती कत्तह ही मत करना कि ऐसे लिख देना यहां से k equal to 1 से लेके N तक AK into k equal to 1 से लेके N तक BK ऐसी गल्ती बिलकुल मत करना तyu यह आपका multiplication पे distribute नहीं होता है आप बिल्कुल clearly इसको approve भी कर सकते हैं अच्छा अगला कि आप ऐसा भी गलती मत कर देना कि k equal to 1 से लेके n तक a k upon b के लिखा है कभी तो आप यहाँ भी ऐसी गलती बिल्कुल मत करना कता ही मत करना कि आप इनको अलग-अलग कर दिये a k k equal to 1 से लेके n तक और यहाँ भी सिग्मा देख लो बच्छों आ रहा होगा k equal to 1 से लेके n तक b k तो आप ऐसी गलती मत करना कि यह उपर नीचे डिवाइड कर देना ऐसी गलती नहीं होनी चाहिए बिल्कुल ध्यान रहे तो यह आपका इसकी properties है आप हर एक property को prove भी कर सकते हैं बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं है प्रूफ करने में कहीं भी आप चाहें तो कोई भी दो नंबर लिखके अब मतलब प्रूफ करने के लिए आप इसको देख सकते हो या आप फील ले सकते हो कि कि 1 से लेके 3 तक ले लो और term को इस term तक sum लो रखके देखो आपका proof हो जाएगा मतलब मैं इसमें time waste नहीं करना चाहता proofing में चलो ठीक है जिरा next पे बात करते हैं अब हाँ तो अब आते हैं बैचो ये तो हमने पढ़ा अभी तक continued sum के बारे में लिखते कैसे हैं का इंतक लिखा है और ये a के लिखा है इसका मतलब जैसा नाम है पिछले वाले में sum नाम था तो प्लस आ रहा था बीच में इस बार आपका प्रोडक्ट लिखा है मतलब आपका multiplication आपकी sign आएगा तो बच्छो multiplication का sign हो जाएगा A के मतलब पहला k equal to 1 लिखूंगा फिर k equal to 2 लिखूंगा तो अगला term लिखने से पहले बीच में multiplication करेगा फिर तीसरा term लिखूंगा तो फिर multiplication फिर k equal to 4 आएगा तो फिर multiplication फिर dot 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 ऐसे ही n आएगा तो अगर आपका n हो जाएगा अगर मैं बात करूँ इसके कुछ और एक चांपल्स पर बात करूँ या बात करूँ अच्छा इसमें भी मैं आपको प्लस लगाना है और ये देखे मतलब आपको multiplication लगाना है यही बता रहा है कि यहां पर की वहरी करेगा लाइक अगर देखो मैं पिछले वाले एक्जांपल्स में यह वाली चीज नहीं लिया लेकिन यहां पर लेने का मुझे मौका मिला है एक हमानलो ऐसे है आर एको टो वन से लेके n तक आर इंटू एक के तो आप एक बात देखना यह आईसे हमानलो और थोड़ा से अच्छे से लिखे है तो लिख सकते है एक के ए आर इंटू बी के तो यहां पर आपको आदत ऐसी हो जाती है कि हम एक के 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 चकर मित्यायत बन जाती है कि हमको लगता है कि बस यह आर लिखा है तो इसका मतलब के को भी दोड़ा हो नहीं इस पर सिर्फ आर दोड़ेगा क्योंकि यहां पर वैरियेबल यह वाला बताता है कि variable r है तो दवड़ेगा सिर्फ आपका r दवड़ेगा तो इसके लिए k constant हो जाएगा तो bk बाहर आजाएगा इस पूरे system से और r equal to 1 से लेके n तक a r हो जाएगा और ये bk into अब लिख सकते हैं पहला term a1 फिर a2 फिर a3 dot मतलब into a हो जाएगा a n ये बन जाएगा अब ऐसे ही मालव आपके सामने कभी आ गया r equal to k equal to 1 से लेके n तक a इसका मतलब क्या हुआ वचों इसका मतलब हुआ कि ये a आपका 1 से लेके n बार मतलब a आपका n बार लिखाएगा like ऐसे लिखाएगा a फिर अगला term भी a ही है क्योंकि हर टर्म a है यहाँ फिक्स कर दिया गया है तो a into a into a into a हर टर्म आपका a हो गया तो यहाँ पे आपका ऐसे ही a यह आपका n टाइम्स हो गया तो यह हो गया आपका a की पावर n यानि आपका यह चीज जो आप basically सीखिए रहे हो कि अगर यह sign लगा है तो आपको multiply करना है कितने बाद करना है वो यह बताएगा और अगर आपका इस तरह से है तो यह बस आपका हर टर्म के पहले लगाने के पहले आप बीच में एक multiplication का sign लगाएंगे अगर इसकी property पे थोड़ा हम बात करें properties पे बात करें तो properties में पहली property अगर हमका है तो बिलकुल वही है पहली property कि यह आपका मतलब आपका जो यह होता है यह इस बार बगावत कर देता है यानि product जो है product यह बगावत कर देता है product cannot be distributed distributed over edition यह edition के हलका सा इसमार आपको प्रूब भी थोड़ा सा दिखाऊंगा edition के उपर कि आपका distribute नहीं होता है मतलब यह आप कत्त ही नहीं कर सकते कि आइसा लिखा हो k equal to one selected n तक a k plus b k आप ऐसा बिलकुल नहीं कर सकते कि यहाँ पे k equal to one से लेके n तक a k plus product में k equal to one से लेके n तक b k कर दें ऐसा बिलकुल आपको नहीं करना है क्योंकि यह आपको इस पे यह पगावत करता है और कब कर सकते हैं ऐसा जब यह sigma हो तो ऐसा वो plus से minus पे तो जैसा plus का वेवार वैसा ही minus का वेवार तो उस समय हम कर सकते हैं जब sigma हो तो लेकिन product पे नहीं second अगर थोड़ा सा मतलब थोड़ा समय हलका से इसका आपको ज़ला दिखलाओ एक कैसे होता है देखो जिसने माल लो कि मैंने लिखा कि product में k equal to one से लेके 3 तक ज़्यादा बड़ा नहीं ले रहा बहुत हलका सा एक के प्लस बी तो इसका क्या मतलब वहा है मैं left hand side वाली बात करो इसका left hand side वाली बात करो तो इसका मतलब वहा है कि पूरे पे पहला term लिखने के बाद अगला term लिखने से पहले को मल्टिप्लीकेशन का साइन लगेगा, मतलब पहला term लिखाएगा A1 प्लस B1, फिर अगला term लिखाएगा A2 प्लस B2 और इनके बीच में इन्टू साइन आएगा, फिर इन्टू हो जाएगा A3 A3 प्लस B3 यह आपका हुआ LHS अगर मैं RHS की बात करो राइट हैंड साइड में तो यह आपका सिगमा K1 से लेके 3 तक A K प्लस सिगमा K1 से लेके 3 तक B K, अगर अब कहा जाए तो यहाँ पर इस सिर्फ इस टर्म को अगर इस टर्म में कहा हो जाएगा A1 इन्टू A2 इन्टू A3 I hope आपको दिख्या होगा फिर प्लस अगरे वाले टर्म कहा हो जाएगा B1 इन्टू B2 इन्टू B3 क्या जरा देखो तो यह दोनों equal है क्या देखो तो उच्चो यह दोनों equal है क्या देखो इन दोनों फूले को multiply करेंगे तो equal मिला के 7-8 term माएगे आपको इनको multiply करेंगे दो ही term आया हुआ है तो equal नहीं है इसलिए आइसा नहीं होता है सेम चीज़ एडिशन में है not equal इसलिए यहां पर लिखा गया है कि भाई यह equal to का sign नहीं लगाना है second property लेकिन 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 खुशूर्थी तो इसकी भी है कि product can be distributed over multiplication and division multiplication and division division पे और multiplication पे यह distribute हो जाता है like यह आपका इस type का कुछ मालों कहा जाए कि product में a k into b k लिखा है k equal to 1 से लेकिन तक तो आप वह ऐसे ही prove करना इस बार यह बगावत नहीं करेगा यह आपका similar जाके दे जाएगा into आप चाहें तो ऐसा लिख सकते हैं यह बगावत नहीं करेगा या अगर हम product पे बात करें तो product of a k equal to 1 लेकिन तक a k upon b k यह बन जाएगा product of k equal to 1 से लेकिन तक a k upon product of k equal to 1 से लेकिन 1 से लेकिन तक b k तो यह इस बार आपको यह बगावत नहीं करेगा कब बगावत नहीं करेगा यह जब आप जब आप product याप division की बात करें लेकिन sum और subtraction की बात करेंगे तो यह आपको बगावत कर जाएगा बात समझ में आ रही है अब थोड़ा सा हम इसके आगे की बात पढ़ेंगे यह तो आपको simple notation के बारे में मैं चला था अभी तक सिर्फ continued sum और continued product के notation के बारे में अदलब की इस सब जो चीजे है अगर इनका बगवास का अगर इस बगवास का थोड़ा सा दा दो की यूज कहा रहेगा तो इस बगवास का जैसे मालो की जो भी अभी तक बगवास किया गया है इस बगवास का अगर यूज में थालका से बता दो यह से मालोग कभी आ गया कि भाई सिगमा टू की पावर के प्लस थ्री की पावर के तो क्या करे और प्रोडक्ट टू की पावर के सेम चीज़ सेम सवाल में ऐसी बाते आ सकती हैं तो इस बार यहां पे तो हम खुशी खुशी इलम बिल्कुल खुशी-खुशी याणि इलम मुशकुराते वे यह अलग-अलग कर लेंगे लेकिन यहां पे हम अलग नहीं करेंगे यह आएगा तो ऐसे ही लेकर बटे रहेगा इसको ही solve करना पड़ेगा मतलब यहां पे हम यह नहीं कर सकते यहां पर करने के लिए आपको अगर यहां पर इंटू होगा तब अलग कर पाएंगे प्लस होगा तो यह ऐसे का ऐसे ही रहेगा जैसा है वैसे ही स्वाल होगा बात समझ में आई इसके बाद तो यह आपको बस ऐसी कुछ बपास अगर आपके सेक्वें सीरीज में कहीं भी इस तरह की चीज़ आती है सवालों के दारान तो आप इसलिए सारी बाते मैंने अभी तक आपको बताया है अब थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे नंबर सिस्टम के बारे में पढ़ेंगे हाँ अब पढ़ेंगे बच्चों नंबर सिस्टम जैसा मैं बोला कि अब नंबर सिस्टम के बारे में पढ़ेंगे थोड़ा सा हमको पता है आपने क्लास 10 में इसके बारे में भी कापी पढ़ लिया होगा लेकिन हम यहाँ पे थोड़ा सा इसके नंबर सिस्टम के बारे में जान लेते हैं number system है number system ऐसे तो अगर हम इसका पहले hierarchy order decide कर ले कि क्या hierarchy order है तो वो मैं दिखा दो बाकी उसके बाद की चीज़े में इदर मैं आपको एक एक चीज़ लिख दूँगा पहले मैं hierarchy order आपको दिखाता हूँ कि सबसे बड़ा है complex number इसको denote करते हैं c से और इसको हम बोलते हैं complex number, अब इसके बंसज तयार होते हैं, यह सबसे बड़ा होता है complex number, सबसे बड़ा, अब इसका इसके छोटा होता है rational number, यह मतलब इसके दो पार्ट होते हैं, अगर हम कहें तो ऐसे, एक होता है real और एक होता है imaginary, इसका एक होता है real और एक होता है imaginary, अब इसके मतलब कुल मिलाके इमेजनरी अब इसमें कुल मिलाके आपका रियल के फिर से दो पार्ट होते हैं मतलब दो इसके पुत्र रियल के दो पुत्र कौन-कौन एक रेसनल और एक इरेसनल देखो पढ़ भी रहा हूँ यह लिखा है रेसनल बच्चों यह लिखा है रेस्नाल और यह लिखा है आपका बच्चों इर्रेस्नाल इर्रेस्नाल फिर रेस्नाल अब यह इसका इसका आगे फर्दर कोई बंसज नहीं आया कोई पुत्र नहीं हुआ साधिवा नहीं हुए इसके लेकिन फर्दर इसके फर्दर आपके होते हैं आ आपका या तो सामने वाला इंटीजर होता है जिसको की आई से डिनोट किया जाता है या तो नौन इंटीजर होता है जिसको आई सी या आई डेस्ट से डिनोट किया जाता है जिसको बोलते हैं हम नौन इंटीजर देखो इसलिए मैं लिख रहा हूं क्योंकि फस्ट टाइम है अच्छा of the double-down थरीक मेंता है ऐसे वोल्ड भनता है और बार बार ऐसे भार बार आप इतना टाइम नहीं लगा के बना सकते किसी को भी इसलिए इसको तो 60 कट में यहाँ पर 2 लाइन बना दी जाती है ताकि वो आपका पहिचान रहे इंटीजर से यहाँ पर यह बोल्ड होता है लेकिन यहाँ पर 2 लाइन बना कैसे कर दी गई है यह किताबों का स्टेंडर्ड नोटेसन है बचो तो यह integer का फर्दर तीन पार्ट होता है इसके फर्दर तीन पार्ट होता है एक होता है आपका I I plus है फिर आपका है I zero I zero फिर एक है I minus I minus का मतलब negative integer I plus का मतलब की positive integer और I zero का मतलब की only zero integer zero integer अच्छा यह है zero integer अच्छा फर्दर I plus को ही हम बोलते हैं इसी को natural number बोलते हैं capital N से में denote कर रहा हूँ इसी को natural number बोलते है natural number नाम है natural number और जब इसको I zero zero को natural number को एक साथ मिला दिया जाए तो यह बन जाता है whole number मतलब number अब जाके number पूरा हो गई complete number या whole number इसको बोलते हैं हिंदी में पूर्ण संख्या यह हो जाता है whole number इसको बोलते हिंदी में पूर्ण संख्या इसको फ्रक्रतिक संख्या है इसको धनात्मक धनात्मक पूर्ण संख्या है इसे जीरो है इसे सब्सक्रत का हिंदी नाम भी है तो यह हो कि आप जड़ा सा मैं एक एक चीज़ के बारे में हलका हलका आपको ओवर्ण देता हो कि complex number का क्या मतलब है कॉंप्लेक्स कॉंप्लेक्स कानम है क्या मतलब है कॉंप्лемेश lasset नमबर का क्या मतलब है मैं आपको बिदा देता हौर कांपनेश संख्या है प Darren कॉंबर बेसिक से निकाटार्ट करते हैं यह आया कहा sauce था तो यह आया था आपका क्वाडिटीक इक्वेशन में कहीं correct वो रहा था तो quadratic में आपको under root के अंदर अगर negative number आ गए थी तो इसी चीज को वह से तो जनरली under root के अंदर negative number defined ही नहीं होती है अजब जो चीज defined नहीं होती है उसकी value कैसे निकाला जाएगा तो इसके लिए लेकिन लेकिन उसका मैस वाले है मैस वाले ना वो मतलब एक अलगी दिमाग चलता है इनका मैस के लोगों का तो यह लोगों ने कहा ठीक है जो नमबर एक जिस नहीं करती है complex number का एक और और भी इसका और हुपका है तो यह जैसे इसको लिख देते हैं हम आई इसको लिखा गया आई आई का मतलब है आयोटा आयोटा complex number का एक और नाम होता है आप 80 numbers imaginary numbers अलब यह इमेजन की गई है सिर्फ एक कल्पनाओं के दुनिया में चलता है complex number और under root minus 1 की value होती है आई इसको लिखा है और इसकी अगर value देखा जाए तो आई की value आपका आगया under root minus 1 this implies i square की value कितना हो गई बच्चों minus 1 मतलब यह fix बात हो गई कि i square की value मतलब minus 1 का under root i होगा या i square की value minus 1 होगा एक बात दूसरी बात आप यहरा समालों की कोई आपसे पूछ लिया कि i square तो minus 1 हो गया ठीक है i cube की value क्या हो जाएगी तो हम कहेंगे कि यह i square into i लिखा गया है मतलब यह minus 1 into i लिखा गया है मतलब i हो गया अगर कोई पूछेगा कि i की power 4 की value क्या हो जाएगी तो हम कहेंगे यह i square का square लिखा है मतलब minus 1 का square लिखा है मतलब यह plus 1 हो गया तो आप एक चीज़ देखो कि क्या आया हमारे पास अभी तक कि i की value अगर मैं कहूं i है तो i square की value minus 1 है i cube की value आपका i आगया minus i आगया और i की power 4 की value आपका 1 आगया अब पता है लोग क्या करते हैं इन चारों को जोड़ देते हैं लोग क्या करते हैं इन चारों को जोड़ देते हैं अगर इन चारों को add कर देंगे तो क्या आजाएगा आपके सामने प्रस्तुत है i i square plus i q plus i की power 4 जिसकी value है हमने तो left लिख दिया आप right जोड़े i से i उड़ा minus 1 से minus 1 सब एक दूसरे को ले डूबे सब की titanic डूब गई अब हो गया लेकिन लेकिन यही पर खतम नहीं होता है इसकी कहानी और भी थोड़ा सा और मैं interested हूँ आपके लिए निकालने के लिए i की power 5 निकालने के लिए इसको मैं लिखूंगा i की power 4 into i यह i की power 4 की value आपके सामने है यह है 1 into i मतलब i सापस मेरे बच्चों i की power 6 निकाला तो यह हो गया i की power 4 into i square आपको अगर आप मेरी बातों पे मेरे बोले पे और मेरे pain पे यानि चौक पे आपका ध्यान होगा तो आपको समझ में आ जाएगा कि मैं क्या लिखने वाला हूँ अगली line तो यह हो जाएगा 1 into minus 1 आपका आगया minus 1 i की power 7 यह हो जाएगा i की power 4 into i cube और i cube के value minus i है तो 1 into minus i आगया minus i ऐसे ही i की power 8 तो यह है i की power 4 into i की power 4 मतलब 1 into 1 आगया 1 तो अब जब इनको भी जोड़के देखो इनको भी जोड़ोगे तो i से i उड़ा minus 1 से 1 लेके फिर नहीं यह डुबा दिया मतलब titanium डूप गई फिर से अब इसका मतलब यह हो अच्छा दूसरा मैंने काम क्या किया है कि किसी भी ज्यादा power को किसी भी ज्यादा power को i की power 4 में तोड़ा गया है क्योंकि एक बात पता चल गया है कि i की power 4 की value होती है 1 fix होती है तो यह से दो बाते लोग लिखते हैं यह से कि दो बाते कि अगर i का 4 consecutive power of 4 terms of consecutive power of i is equal to 0 यानि consecutive power of sum आप मैं लिख देता हूँ इसको कि sum of 4 terms of consecutive power consecutive power is equal to 0 इसके कहने का मतलब जरा से देखो मैं बगल में लिख देता हूँ कि इसके कहने का मतलब कुछ ऐसा है यहां से कि i की power अगर n plus i की power n plus 1 I hope आपको दिख रहा होगा i की power n plus 1 plus i की power n plus 2 plus i की power n plus 3 is equal to दे हो कितने term है 1, 2, 3, 4 तो आपका आख बंद करके बोल दो 0 लाइक अगर और हैं बोले और भी बोले परेसे मालों कभी मिला i की power 12 i की power 14 i की power 15 i की power 13 answer क्या हो जाएगा 12, 13, 14, 15 मैंने जान मुझ के लिखा है 13 को उधर की दिखने में थोड़ी दिक्कत हो अच्छा तो यह आपका हो गया मतलब 4 consecutive power कसम 0 होता है पहली बात आपको बढ़ा चली दूसरी बात बढ़ा चली इसमें कि और किसी भी power कितना भी ज्यादा power होका i की खुब ज्यादा power आप बता रहा हूं एक्जामपर मैं एक्सिमम power अगर पूछने लगे तो आप उसको degree 4 के term में तोड़ो और 4 इसको 990 में multiply करो कितने बार जाएगा बोलो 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 अच्छोबीस बार जाएगा क्या 24 2460 96 होता है और कितना फ़ल्ट तो आएगा तीन तो यह 1 की power 24 into i cube अब इसकी वेलू तो 1 और i cube की वेलू आपको याद है minus 1 तो आगया minus i i की power 99 का ऐसे ही अगर किसी ने आपसे पुछा 105 तो आप इसको i की power 4 में तोड़ोगे कि उससे कितना फाल्तु है तो i की power 4 से 26 का 4 में multiply 104 होता है तो यह हो जाता है i की power 26 तो यह 104 हो गया और into 1 i बच गया यह एक i फालतू है तो इस पूरे की value तो हो गई बच्चो 1 into i यानि answer आगया i तो यह आपका total complex number के बारे में है यह complex number की चीज़े इतने ही हमें जरुरत है class 11 के लिए अब इसके बाद एक chapter class 11 में हम पढ़ेंगे complex number पूरा एक chapter है मतलब आप IIT के course के लिए complex number एक chapter है फिर आप graduation में BT करने गया IIT के अंदर गया तो complex number एक subject है फिर आप उसके उपर और गया तो complex number एक research करने का field है मतलब पूरा complex number का integration होगरा सब होता है सब्चेक्ट पढ़ेंगे उसके उपर एक पूरा research का field है एक branch है जैसे algebra एक branch है वो जैसे complex number एक branch हो जाएगी तो हम complex number आगे मतला हूँ समझों कि complex number यहाँ basic से आप class state से start कर रहे हो इससे पहले कभी complex number को जोड़ोना घटाना 11th relevance से पहले आप नहीं सीखे होंगे तो इसके आप पूरे chapter के बारे में पढ़ेंगे ठीक है अब आगे चलते हैं आगे बात करते हैं next real number के बारे में जो हम भच्छों अभी देख रहे थे कि complex number के बारे में अभी आप पढ़ रहे थे complex number यानि जो number system है number system का पहला part complex number पढ़े उसके बारे में थोड़ा सा मैं चीज़े बताया भी क्योंकि वह आपके लिए पहली बारे पहली जानकारी है इसके लिए इसलिए में थोड़ा सा ज्यादा इसके बारे में बताया और बनारशाम को नेचलल नंबर को ढेंचलल नंबर को देखो डिनोट किया जाता है är इसको यह o श्यहांज करना सब्सक् सब्सक्राइब आज करणी के लीए इसलिए हम लोगोच के लिए यह ही हापका नेचल नंबर ओर यहाँ रखा देता है यहांपर डभल गिंती इसे स्रूव हो वे मतलब गिंती आपको करना इसट्ण जब हो ग Hello गिंति प्रहका ऑगि पहले कांटिंग की अमबर ओhold पातीبة जैसे पहले कांटिंग का कुछ दोग का तरीका अलग था कुछ हवाल नमबर हाई पुलनबर को डिनोट किया जाता है कैपिटल डब्लिव से वहीं यहां परल बना दिया गया होल नमबर हो गया तो अब यह होल नमबर का मतलब कांटिंग नमबर से अभी नमबश पूरी नहीं थी रहर मतलब नमबर पूरी हो गई, complete हो गई, whole number का होता क्या है, यह whole number अगर मैं कहूं तो यह होता है, 0 से start कर दो, 1, 2, 3, 4, 5, 6, यह वाली numbers जो होती है, यह whole number होती है, whole number के वाद से तीसरे number पर अगर मैं बात करों, तो integers, integers, integers को denote किया जाता है, I से, इसको denote किया जाता है, capital I से, फिर से वही सारी बात है, यह समझो कि देखो क्या था, कि पहले जगाने में कभी, ऐसे मतला बस याद रखने के छोड़ी सिखानी है, कि मालों कि लोगों के पास जानवर थे बहुत सारे, जानवर्स के लोग रोज चांटेंग करते genu, फिर कि आज सब्सक्रे है, कि यहसे सब्सक्राइब करते हैं और थे सब्सक्राइब, उसके पास समझ नहीं आ रहा था कि इसके बात नहीं यह को कैसे mathematically कैसे बोले तो बोला mathematically बोला 0 मेरे पास का मेरे पास 0 जानवार है कितने जानवार है 0 मतलब तब जाके numbers पूरी हुई अब जाके उसकी counting पूरी हुई कि हमारे पास कुछ नहीं है का मतलब महत में 0 है I have nothing मतलब I have some I have 0 तो यह वाली बात है यहाँ पर पर 0 हो गया इसके उसके बाद इंटीजर्स जाने इंटीजर्स करते हैं I से खात हो तो इंटीजर्स पर हम बात कर रहें इंटीजर्स आपका है अब देखो इंटीजर्स को हम दिवे धिनोड करते हैं अब इसमें जो कुछ चीजे है वो देखो तो यह वाली जो बात है ना यहां से आता कि इनको हम बोलते हैं यह निगेटिव इंटीजर्स है इधर से इधर वाले को बोलते हैं पॉजिटिव इंटीजर्स बोलते हैं कि यह पॉजिटिव इंटीजर्स सिर्फ वह एक बार के लिए हम पढ़ रहा है इसको यह जीरो इंटीजर्स है और जीरो इंटीजर्स को जीरो इंटीजर्स को हम बोलते हैं ना इधर पॉजिटिव जीरो आपका है ना इधर पॉजिट non-negative ये आपका है, ना तो positive है, ना तो negative integer है, ये आपका A ही है, जो neither positive, उसी में एक ओर word आपको सुनने को मिलेगा, कई बार जिसको नाम होगा non-negative integer, non-negative integer, अब जब non-negative का नाम चलेगा, तो सबसे पहले दोड के कौन आएगा, सबसे पहले दोड के आएगा, 0 कि भाई मैं भी non हूँ मैं भी non-negative हूँ तो पहले 0 और negative कौन नहीं है 1, 2, 3 समझो यह something like whole numbers type का है तो यह non-negative फिर मालो second कभी सुनने को मिलेगा आपको non-positive integer तो यह non-positive हो जाएगा non-positive integer तो इसको भी दोड़ेगा सबसे पहले इसके नहां पे भी कौन दोड़ेगा बोलेगा आरे बोलेगा रहे हम तो 0 जो ना तो negative भी नहीं है positive भी नहीं है मतलब 0 सबसे पहले दोड़ के आया फिर यह minus 1, minus 2, minus 3, dot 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 यह सारी numbers आपके non-positive numbers हो गई non-positive integers हो गई अब आते है इसके बाद integers के बाद आपका अगला term आता है जो की जानना चाहिए अपने को तो fourth number पे यह होता है आपका rational number rational number कल यह सारा मैंने इनका वो आपका थोड़े पहले अभी higher की order करा चला चुका हो तो rational numbers इनका है rational numbers इसको denote करते है capital Q ऐसे यहां पे लगा देंगे यह हो जाएगा capital के हो अच्छा एक आपने किताबी किताब में definition पढ़ा होगा classic seventh में कि ऐसी number ऐसी number फिलाहल में लिख देता हूँ या दिलाने के लिए numbers which can be numbers which can be can be written in the form of written in the form of P by Q Q where Q not equal to 0 and P and Q P and Q belong to integer या natural कुछ भी कह सकते है integer then it is called it is called rational number यह तब काल है rational number like rational number like जैसे माल लोग 2 हो गया and 2 by 1 फिर 1 by 2 फिर 3 by 2 फिर 2 by 3 फिर 1 by 3 फिर 4 by 3 फिर 3 by 4 ऐसे माल लो यह numbers हो गई अच्छा अब क्या था कि जब यह सारी numbers जब लिखे जा रही थे P by Q के form में natural number या integers के टॉम में तो लोगों के पास खलियर वैठे लोग थे और खलियर आदमी का करता है कुछ न कुछ कुराफाद करता है और कुराफाद क्या क्या है divide करना चालो क्या यहां से divide करना जब चालो क्या तो यहां पे इसको आगया 2.0 इसका division क्या तो यहां 0.5 इसका division क्या तो इसका division आया और उसनको 1.5 इसका division आया जब divide क्या तो 0.666 और यह खतम ही नहीं हो रहा है 6 6 dot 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 इसको divide क्या तो यहां 0.333 खतम ही नहीं हो रहा है यह बस चला जा रहा है dot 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 इसको डिवाइट किया तो यह आया 1.33333 खतम नहीं हो रहा है इसको डिवाइट किया तो है 0.75 तो यह आपका डिविजन अच्छा जब डिविजन करने के बाद लोगों ने अपजर्ब किया कि जो रेशनल नंबर है वो डेसिमल के बाद कब के बाद डेसिमल के बाद या तो टर्मिनेट या खतम हो जा रही है मतलब रुक जा रही है या फिर डेसिमल के बाद चलती जा रही है रिपीट कर रही है चलने का मतलब यह हैं सेंस में कि रिपीट कर रही है डेसिमल के बाद सेम नंबर या तो रिपीट कर रहा है या तो डेसिमल के ब पढ़ा कि rational नंबर वो नंबर है कि numbers which are numbers which are after decimal मतलब decimal के बाद either repeat or terminate repeat होती है या तो terminate हो जाती है वह नंबर नंबर के बाद नबर में यह वार बात करेंगे कि यह हमारे लिए जो numbers आपका decimal के बाद या तो repeat एक यहां थो कुर्ण सरे इस बीट हो गया कि यह नमसा है ठीक है